हेलो दोस्तों, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ गौतम नवलखा हैं जो कि सिविल राइट आंदोलनों से जुड़े रहे हैं और उन्होंने कश्मीर के ऊपर काम किया है। आज गौतम नवलखा हमारे साथ जो यूरोपियन डेलीगेशन कश्मीर में विजिट कर रहा है उसके ऊपर बात करेंगे। गौतम, आपका स्वागत है। आपको आप जैसा हम सब जानते हैं कि पिछले दो दिनों से ये 27-23 सदस्यीय यूरोपियन डेलीगेशन के कश्मीर में विजिट को लेकर बहुत ही मीडिया में एक एक शोरगुल है, उसके ऊपर आपका क्या विचार है? ये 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 विजिट इस समय क्यों हो रहा है और इस विजिट का इतना इम्पोर्टेंस क्यों है?
पहले तो ये स्पष्ट कर देना चाहिए कि ये एक निजी विजिट करार कर दी गई है, तो मतलब लोग पर्सनल विजिट कर रहे हैं। आ, ये कोई यूरोपियन पार्लियामेंट का डेलीगेशन नहीं है, क्योंकि यूरोपियन पार्लियामेंट का होता तो उसमें हिंदुस्तान तय नहीं करता उसके कौन सदस्य होंगे, कोई नहीं, कौन नहीं होंगे। उसमें तमाम पार्टीज़, उनका जो नेतृ मतलब जो प्रेजेंस है पार्लियामेंट में उसके हिसाब से होता है, जिसमें कि तेईस ही लोग कश्मीर गए, उनमें से पांच अलग अलग वजह से कश्मीर जाने से उन्होंने इनकार कर दिया, जो अपने आप में भी दर्शाती है कि इतना कोई ये आ, ये कोई आ, बहुत सोच समझ कर इन्होंने किया हो, तैयारी के साथ किया हो, ये हड़बड़ी में किया हुआ लगता है। पहले तो ये स्पष्ट कर दें। आए भी वो तीन दिन पर इस वादे पर कि उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi से मुलाकात की जाएगी और दो दिन उनका सफ़र होगा, पूरा खर्चा पानी एक अननोन कहना चाहिए एनजीओ, और हमारी सरकार जो कि वैसे तो एनजीओज़ के पीछे हाथ धोकर पड़ी हुई है, लेकिन इस इस एनजीओ के पास अनाप शनाप इतना पैसा है कि वो अट्ठाईस लोगों को यूरोप से इधर बुला सकती है, उनको बड़े बड़े शानदार आलीशान होटल में ठहरा सकती है, उनको कश्मीर भेजकर सबसे जो वहाँ महंगा होटल है वहाँ उनको रखा जा सकता है। तो ये इसमें लगता है कि पीछे से हिंदुस्तान सरकार का ये हाथ है, आ, पैसा उन्हीं का है और ये ऑफिशियल डेलीगेशन नहीं है, लेकिन फिर भी इसे European member of Euro parliaments कहकर हिंदुस्तानियों को भ्रम में रखा जा सकता है कि हाँ जी हमारे साथ यूरोपीय यूरोपियन पार्लियामेंट के भी का, काफ़ी सदस्य हमारे साथ हिंदुस्तान के साथ खड़े दिखाई देते हैं। तो मतलब ये एक कहना चाहिए एक पीआर एक्सरसाइज ज़्यादा है, इससे ज़्यादा कुछ निकलने वाला नहीं है, क्योंकि दो दिन में आप किन से मिले। अगर आप खुद ही देखें कि उनकी मुलाकात किस किस से हुई है और कहाँ कहाँ गए, उससे स्पष्ट हो जाएगा। उनका ज़्यादा टाइम या तो बादामी बाग कैंप में रहा आर्मी वालों के साथ, या फिर अपने ही होटल में जहाँ डेलीगेशंस उनसे मिलने आए, और एक सफ़र उन्होंने की Dal Lake की बोट पर। उसके अलावा ना तो वो शहर में गए, ना वो srinagar के बाहर जाने का उनका कोई इरादा था। srinagar में भी वो कहीं नहीं गए जहाँ की जहाँ की वो जा सकते थे। अकेले भी अगर घूमना चाहते तो घूम सकते थे, क्यों नहीं गए?
बाकायदा एक सदस्य ने तो इस, बाकायदा इस पे पोस्ट लिखा कि क्यों जब मैंने कहा कि मुझे दूसरे लोगों से बिना किसी एस्कॉर्ट के मिलने का वो दिया जाए तो सरकार ने मना कर दिया।
इंग्लैंड के लिबरल डेमोक्रेट chris davies, जिन्होंने कहा कि जब मैंने लिख कर ये बात कही तो उनसे उनका निमंत्रण वापस ले लिया गया।
आखिर ऐस इसके पीछे का कारण क्या है कि सरकार इतना केयरफुल है इन सब चीज़ों को लेकर कि किससे मिलना है, कब मिलना है और किन को बुलाना है। हम उसके ऊपर भी बात करेंगे कि इनका नेचर क्या है। बट
देखिए, एक जो अजीबोगरीब बात है कि एक तरफ सरकार एक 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 तरफ तो ये कहती है कि ये हिंदुस्तान के अंदरून अंदरूनी मामला है, हम जो जी में आए कर सकते हैं, जो अपने आप में गलत था, लेकिन फिर भी ये उनका मानना था। दूसरी तरफ ये और हमेशा कहते हैं कि इसका अंतर्राष्ट्रीयकरण नहीं होना चाहिए, इंटरनेशनलाइजेशन सबसे बड़ा खतरा होगा। लेकिन इस सरकार की ये सबसे बड़ी जो उपलब्धि है कि उन्होंने हिंदुस्तानियों को तो भ्रमित रखने के लिए कह दिया कि अंदरूनी मामला है, लेकिन हकीकत में उन्होंने सब कुछ वो किया है जिससे कि कश्मीर का अंतर्राष्ट्रीयकरण हो सके। ये उसी कड़ी का एक मतलब उसी सिलसिले की एक कड़ी है इस अंदाज में कि अभी यूएस कांग्रेस की बैठक में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की जो सब कमेटी है उनकी बैठक में हिंदुस्तान की काफ़ी तीखी आलोचना की गई और कुछ ऐसे सवाल दिए करे गए जिसका जवाब हिंदुस्तानी हुकूमत के पास है नहीं, सीधा साधा। मतलब आपने तमाम पॉलिटिकल लीडर्स को पकड़ लिया है, जो चाहे वो आज़ादी पसंद हों या हिंदुस्तान के साथ रहना चाहते हों, और हिंदुस्तान के साथ मतलब जो एक्सेशन जिन्होंने कबूल कर लिया है, कोई फ़र्क किए बगैर सबको गिरफ़्तार किया हुआ है। तमाम पाबंदी है। जैन जम्मू कश्मीर के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ने तो सरेआम ये कहा है कि हम कश्मीर में किसी प्रोटेस्ट को, किसी धरने प्रदर्शन को अलाउ नहीं करेंगे जब तक कि स्थिति सामान्य नहीं हो जाती है। और लगता है कि जिस जिस अंदाज में स्थिति तथाकथित सामान्य हो रही है वो उसमें वर्षों लगेंगे। तो इसका मतलब है कि तमाम जो जनतांत्रिक अधिकार हैं हिंदुस्तानी नागरिकों के, उससे कश्मीरियों को वंचित रखा गया है, लोगों को पकड़ा गया है। कम्युनिकेशन ब्लॉकेड का तो हमको पता ही है, अभी भी पूरी तरह से वो स्थापित नहीं हुई है। फर्जी चुनाव किए जा रहे हैं, मतलब एक इनडायरेक्ट चुनाव है ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल का, उस फर्जी चुनाव में भी शिकस्त होती है बीजेपी की, जो दिखाती है कि लोग कितने नाराज हैं, उनके अपने लोग भी कितने नाराज हो चुके हैं उनसे। मतलब ऐसी स्थिति में आपको अगर अपना हिंदुस्तान को पब्लिसिटी करनी है और ये दिखाना है दुनिया को कि स्थिति काफ़ी अच्छी है कश्मीर में और उतनी बुरी नहीं है जो कि आलोचक कह रहे हैं, तो उसके लिए उन्होंने सोचा कि अगर हम एक्सट्रीम राइट विंग पॉलिटिशियंस को लेकर आते हैं यूरोप से, जो कि हमारी बात दोहराएंगे, तो शायद उससे कुछ फ़र्क पड़े। लेकिन मुझे ये कहना पड़ेगा हिंदुस्तानी हुकूमत से, मुझे तो उनकी अक्लमंदी पर एक सवाल उठता है कि ये सारा जो उन्होंने किया, ये इसका फोकस हिंदुस्तानियों की तरफ ज़्यादा है ना, तो यूरोप में इसका ज़्यादा कुछ असर होने वाला है, क्योंकि ये राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट पार्टी इन इस्लामोफोबिक जिसे कहा जाता है और रेसिस्ट, उससे ग्रस्त हैं। उन्हें हमेशा एक फ्रिंज एलिमेंट्स के रूप में यूरोप में देखा जा रहा है और उनकी बातों को इतने कोई गंभीरता से कोई लेता नहीं है। तो ऐसे लोगों का महत्व वहाँ तो कुछ होने नहीं वाला है। इसका यही होगा कि आप फोटो दिखाकर हिंदुस्तानियों को ये आश्वस्त करने की कोशिश कर सकते हैं कि देखिए हमारे साथ यूरोप के कुछ यूरोप पार्लियामेंट के भी कुछ सदस्य हमारे साथ खड़े हैं। ये दिखाना है जैसे कि हिंदुस्तानी इसी भ्रम में रहे कि हाँ स्थिति जो सरकार कर रही है वो सही कर रही है।
ये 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 डेलीगेशन के जो सदस्य हैं उनका आइडियोलॉजिकल ओरिएंटेशन को लेकर, उनके वैचारिक समझ को लेकर बहुत चर्चा हो रही है। इसके पीछे क्या रीज़न है? क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि अगर लोकतंत्र है, लोकतंत्र में जनता ने जिसको चुन लिया हम तो उन्हीं को बुलाएंगे, तो आपको ऐसा क्यों ऑब्जेक्शन है कि अगर वो दक्षिणपंथी हैं वैचारिक रूप से तो वो एक खास मकसद से ही आए हैं?
तो यहाँ के हमारे हिंदुस्तानी पार्लियामेंटेरियंस की, संसद सदस्यों की क्या गलती है कि वो भी जीत कर आए हैं, उन्हें भी जाने से मना कर दिया। पार्टी के खुद के सदस्य अपने नेताओं से मिल नहीं सकते हैं, संसद के, हिंदुस्तानी संसद के सदस्यों को वहां जाने की इजाज़त नहीं है। आपने और भी लोगों को मना कर दिया है, फॉरेन विदेशी जर्नलिस्ट भी नहीं जा सकते हैं, विदेशी डिप्लोमेट्स भी नहीं जा सकते हैं, यूएस कांग्रेस के सेनेटर्स ने बोला कि हम जाना चाहते हैं, उन्हें भी जाने की मना कर दी।
यूएन के मानवाधिकार के
संगठन के लोग हैं वो भी जाना चाहते हैं, उनको भी नहीं जाने दिया। कहने का मतलब है कि उन्होंने उन तमाम लोगों को इनकार कर दिया जाने से जो उनकी हाँ में हाँ नहीं करने वाले थे, और जो शायद अगर वो भेजे जाते तो वहाँ की सच आ, उनके अंदाज में जो सच्चाई उनको नज़र आती है या जो सुन, सुनाई जाती है उसको वो रखते सामने। क्योंकि अगर ये ऑफिशियल यूरोपियन डेलीगेशन होता तो हिंदुस्तानी सरकार यहाँ बैठकर दिल्ली में तय नहीं कर सकती थी कि हम केवल दक्षिणपंथियों को, जो एक्सट्रीम राइट विंग एलिमेंट्स हैं और जो हमारी हाँ में हाँ मानेगा, हम केवल उन्हीं को बुलाएंगे। वो नहीं कर सकते हैं, इसीलिए उसे अनऑफिशियल रखा गया।
आपकी बात को ही थोड़ा वो करने के लिए देखिए कि 750 के करीब एमपी है यूरोपियन पार्लियामेंट में, उसमें से जिस जो धड़ा इस इस डेलीगेशन में है, जो सबसे बड़ा धड़ा है करीब 21, 23 में से 21, वो उस ग्रुप से आता है जिसका टोटल संख्या जो है 150 के आसपास है पूरे पार्लियामेंट में।
पूरे पार्लियामेंट
तो आ, आपकी बात ही इससे सत्यापित होती
इसका मतलब है कि 600 मेंबर ऑफ यूरो पार्लियामेंट्स हिंदुस्तानी हुकूमत की नज़र में सही किस्म के लोग नहीं थे जिनको कि यहाँ हम आमंत्रित कर सकते थे कश्मीर का दौरा करने के लिए, और वो क्योंकि उन्हें मालूम था कि वो अपने उनकी हाँ में हाँ नहीं करते।
क्यों के आसपास।
दूसरी बात है अगर ऑफिशियल डेलीगेशन होता तो हिंदुस्तानी सरकार थोड़ा ना तय करती कि कौन आ सकता है कौन नहीं आ सकता है, वो फिर यूरोपियन पार्लियामेंट के सदस्य तय करते हैं, उसकी अपनी एक प्रक्रिया होती है।
एक आखिरी सवाल फिर हम आ, जैसा हमने देखा कि पिछले कुछ छियासी दिन हो गए ऑलमोस्ट, उन छियासी दिनों में सरकार यही कह रही है कि कश्मीर में नॉर्मलसी है, सब कुछ सामान्य है, और ये डेलीगेशन जैसे आपने कहा कि एक एक उसी रास्ते पे एक कदम है कि हम दुनिया को स्थापित कर दें कि सब कुछ नॉर्मल है और वहाँ सिर्फ जो है विकास का विरोध हो रहा है। तो इस परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो आपको क्या लगता है कि ये जो जहाँ तक हमारी समझ है, जिस तरीके से मीडिया का रुख है, जिस तरीके से कश्मीर से रिपोर्ट्स आ रही हैं कि जगह जगह प्रदर्शन हो रहे हैं इस डेलीगेशन के खिलाफ, तो क्या आपको लगता है कि ये पूरा जो कदम है वो एक डिप्लोमेटिक डिज़ास्टर है या इसका वाकई में कुछ फ़ायदा होने वाला है?
नहीं, फ़ायदा तो नहीं होने वाला है। जहाँ तक डिज़ास्टर का है, मुझे लगता है कि उसे बहुत ज़्यादा गंभीरता से लेना नहीं चाहिए। ये सरकार का एक प्रयास था हम हिंदुस्तानियों को और गलतफहमी का शिकार बनकर रखने के लिए।
इस पे कश, कश्मीर के लोगों पर इसका क्या असर पड़ेगा?
इसका कोई असर नहीं पड़ने वाला है। वो तो यही समझेंगे कि हिंदुस्तान सरकार की ये चाल थी और ये लोगों को वही झूठी आश्वासन देने की कि हाँ जी स्थिति दूसरी किस्म की है। देखिए, स्थिति तो सामान्य से बहुत दूर है। अब तो वो शब्द सामान्य शब्द शब्द भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं हिंदुस्तानी हुकूमत के आला अफसर। वो कुछ और ही शब्द कहते हैं कि नहीं, सिचुएशन इज़ अंडर कंट्रोल, स्थिति हमारे नियंत्रण में है। वो ये नहीं कहते हैं कि स्थिति सामान्य हो गई है। तो एक फ़र्क आया उनकी भाषा में भी, क्योंकि जानते हैं सच्चाई क्या है। दूसरा ये देखिए, विकास तो एक वैसा ही एक डमरू है वो जो कि लोगों को का ध्यान दूसरी तरफ भटकाने के लिए किया जाता है। दो महीने में अनुमान है कि कम से कम दस हजार करोड़ रुपए का नुकसान झेला है कश्मीरियों ने, इन पाबंदियों के कारण, इन रिस्ट्रिक्शंस के कारण, कम्युनिकेशन ब्लैकआउट के कारण। और आज भी वो स्थिति बनी हुई है क्योंकि इंटरनेट डाउन है। आप मोबाइल फ़ोन तो कर सकते हैं पोस्टपेड से, लेकिन आप एसएमएस नहीं भेज सकते हैं, ना रिसीव कर सकते हैं। आज भी पूरी तरह से जो ट्रैफिक है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम पूरी तरह से काम नहीं कर रहा है। कहने का मतलब है कि स्थिति कोई बेहतर होती नज़र आ रही हो ऐसा नहीं है। और आखिरी बात मैं ये कहना, देखिए अभी इस डेलीगेशन के आने के कुछ ही दिन पहले उन्होंने एक फर्जी नाटक किया था कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव को लेकर। ये इतना खोखला कि जहां पैंसठ प्रतिशत सीटें खाली हैं कश्मीर में, हाँ, उन्नीस हज़ार, लगभग उन्नीस, साढ़े उन्नीस हज़ार सीटें हैं पंच और सरपंचों की, उसमें मात्र छः हज़ार फिल करी हुई हैं। उनकी भी फिलिंग कैसी हुई है उसका भी अपना इतिहास अजीबोगरीब है कि वो चुनाव अजीबोगरीब हुए, अनकॉन्टेस्टेड लोग पंच बन गए या सरपंच बन गए। ये पंच और सरपंच जो छः हज़ार थे, उन्होंने चुनाव में हिस्सा लिया और ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल के चेयरमैन को चुना। ये इतना फर्जी था, लेकिन उस फर्जी चुनाव में भी बीजेपी की शिकस्त हुई,
जबकि सारे दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज ने उसका बायकॉट किया।
कोई पॉलिटिकल पार्टीज इसमें शामिल नहीं थी। इक्यासी सीटें उन्हें मिली, 307 में से दो दो सौ सत्रह सीटें इंडिपेंडेंस के खेमे में गई और जम्मू तक में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ रहा है। तो जो लोग सोच रहे हैं कि भाजपा के नेतृत्व में, आरएसएस और भाजपा के नेतृत्व में कश्मीर में जो हो रहा है वो विकास ले आएगा, आज उन्हें समझने की ज़रूरत है कि ये विकास नहीं, ये विनाश ये पूरा सिलसिला विनाश की तरफ ले जाने वाला है, न केवल कश्मीर को लेकिन साथ-साथ हिंदुस्तान पर भी इसका बड़ा गहरा प्रभाव पड़ेगा।
थैंक यू गौतम, हमसे बात करने के लिए शुक्रिया। आज के लिए इतना ही, देखते रहिए न्यूज़क्लिक।